चलो आज बनाते हैं बहुत ही इजी सी एक टिफ़िन की रेसिपी। तो यहाँ पर ना बनाएंगे आज हम लोग oats चॉकलेट केक। तो यहाँ पर ना एक मिक्सी जार लो, इसमें मैंने डाला oats, इसके बाद इसमें डाला चीनी और उसके बाद डालेंगे इसमें आटा। और जो भी ingredients है ना सबको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अच्छे से मेंशन कर दूँगी, तो वहाँ से चेक कर लेना। इसके बाद इसमें मैंने डाला है Chocolate powder और आप यहाँ पर चाहो तो देखो मैंने यहाँ पे आटे का इस्तेमाल किया, आप चाहो तो मैदा डाल सकते हो, बट मैं यहाँ पे टिफ़िन के लिए बना रही हूँ, बच्चों के लिए बना रही हूँ, तो थोड़ा सा हेल्दी रहे तो बेटर है, ठीक है। तो यहाँ पर इसके बाद मैंने एक पिंच नमक डाला है ताकि टेस्ट अच्छे से बैलेंस हो जाए। इसके बाद इसको एक बार अच्छे से मिक्सी में चला लिया ताकि ये एकदम अच्छे से मिक्स हो जाए। इसके बाद एक पका हुआ केला था, ये मैंने कट करके इसमें डाल दिया ताकि ये और भी हेल्दी हो जाए। अब देखो यहाँ पर ना मैंने चीनी और केले का इस्तेमाल किया, केला से बहुत अच्छा मीठा तो नहीं होगा, इसलिए मैंने थोड़ा सा इसमें एक्स्ट्रा चीनी भी डाला था, बट आप चाहो तो चीनी की जगह यहाँ पे गुड़ का भी यूज़ कर सकते हो। गुड़ को ग्रेट कर लेना ताकि उसका अच्छा सा पाउडर बन जाए। उसके बाद उसको दूध में मिक्स करके उसके बाद इसमें ऐड करना, ठीक है। लेकिन चलो यहाँ पर मैंने चीनी और बनाना का यूज़ किया है। इसके बाद इसमें अच्छे से टेस्ट के लिए मैंने डाला वनीला एसेंस तीन से चार ड्रॉप, तीन चम्मच जितने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल डाला है जिसमें कोई भी स्ट्रॉन्ग स्मेल नहीं होगा। इसके बाद इसमें मैंने डाला है दूध और सब चीज़ों को एक बार अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। ये देखो मैंने एक्स्ट्रा दूध का ऐड नहीं किया है, जितना दूध मैंने लिया था हाफ कप उतना ही डाला है और इससे मेरा एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी का यहाँ पे बैटर बन गया है। तो देखो यहाँ पर ना आपको कोई बर्तन वगैरह की ज़रूरत नहीं है, एक मिक्सी जार में ही पूरा बैटर बन जाएगा और बहुत ही आसान होगा। तो कोई बिगनर है ना तो इस रेसिपी को फॉलो कर सकता है, उसको आप ये रेसिपी share करना उसके साथ, तो बहुत ही आसानी होगा। इसके बाद यहाँ पर मैंने baking powder डाला, baking soda डाला मिक्सर जार में ही और उसके बाद मिक्स कर लेंगे। अब बहुत लोग कहेंगे कि हमने इसमें विनेगर नहीं डाला है, बट अगर आप विनेगर नहीं डालोगे तो भी आपका केक बहुत ही सही बनेगा, ट्रस्ट मी। सो यहाँ पर मैंने बैटर बना लिया है। कंसिस्टेंसी आप अभी जब मैं कप में डालूंगी तो देख लेना। ये पेपर कप्स में मैं आज केक को बनाऊंगी और देखो यहाँ पर इस तरह से थिक कंसिस्टेंसी का बैटर है, इसमें मैंने डाल लिया है। और केक के बैटर को बनाने से पहले ही मैंने अपने कढ़ाई को प्रीहीट होने के लिए रख दिया था, तो हमारा कढ़ाई भी अब तक गर्म हो गया होगा, केक का बैटर बन गया है। यहाँ पर मैंने ऊपर से थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स में आलमंड्स के साथ इस तरह से डेकोरेट किया है। आप चाहो तो कोई भी ड्राई फ्रूट यूज़ कर सकते हो, चाहो तो बैटर में भी ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हो, मैंने सिर्फ ऊपर से डाला है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो मैंने अच्छे से कर लिया। इसके बाद इसको टैप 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 करेंगे और जितनी क्वांटिटी मैंने बनाई है उससे आपका चार कप केक इस तरह का रेडी होगा। तो यहाँ पर देखो मैंने इसको पतीले में रख दिया था और इसके बाद यहाँ पर 25 मिनट के बाद मैंने एक बार इसको चेक किया था। तो जब मैंने इसको चेक किया टूथपिक डालकर, तो टूथपिक में ना बैटर लगा हुआ आ रहा था, तो फिर मैंने इसको और भी पाँच मिनट के लिए छोड़ दिया था। ये देखो बैटर लगा हुआ है काफ़ी सारा, तो मैंने इसको ढककर और पाँच मिनट के लिए बेक होने के लिए छोड़ दिया था। इसके बाद फिर मैंने इसको पाँच मिनट के बाद वापस से चेक किया था, तो उस टाइम मेरा केक बन गया था। तो यहाँ पर देखो टोटल पाँच मिनट के बाद वापस से मैंने एक बार चेक किया है इसको, तो यहाँ पर इस बार टूथपिक मेरा क्लीन निकल रहा है, that means हमारे यहाँ पर केक बन गया है। तो इसको निकाल लो और इसको ठंडा होने के लिए रख दो, ढक कर छोड़ देना कपड़े से।
इसके बाद इसको इस तरह से बहुत ही आसानी से डीमोल्ड कर लो। देखो कितना आसान है ना, इसको बच्चे भी बना सकते हैं, ये केक कितना ज़्यादा ईजी है और ये हेल्दी भी है, तो आप इसको बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हो। तो यहाँ पर हमारा केक बन गया, इस तरह से डीमोल्ड कर लेना, बहुत ही आसानी से डीमोल्ड हो जाएगा। और मैं आपको दिखाती हूँ, देखो एकदम स्पॉन्जी है, अंदर से बिल्कुल भी गीला टेक्सचर नहीं है और एकदम परफेक्ट हमारे यहाँ पे केक बना है। देख लो एकदम भी गीला नहीं है। तो आप इसको ट्राई करना। चलो रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक share subscribe करना। चलो बाय।